हेलो दोस्तों, welcome to special study with Ram में आपका बहुत बहुत स्वागत है। बड़ी खुशखबरी निकल के आ रही है DSSSB new PGT final result cut off 2022-23 के लिए। आज अभी अभी DSSSB की तरफ से पीजीटी वैकेंसी 2022 से जुड़ी हुई new result cut off notice जारी कर दिए गए हैं, जो इस वीडियो के माध्यम से फुल ऑफिशियल अपडेट आपके साथ शेयर करेंगे। आप वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक जरूर से जरूर देखिएगा, ऑल ओवर इंडिया लेवल से एंड टीचर्स रिक्रूटमेंट की सभी प्रकार की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो ठीक है दोस्तों, आज का अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं, जिसमें DSSSB की पीजीटी वैकेंसी से जुड़ी नई नोटिस जारी की गई है। यहाँ पे देख लें दोस्तों, ये है Delhi subordinate service selection board DSSSB की ऑफिशियल वेबसाइट, जिसमें सभी प्रकार की जितनी भी DSSSB से संबंधित रिक्रूटमेंट होती हैं या फिर आपकी कोई भी नोटिस हो, फर्स्ट रिकॉल नोटिस हो, रिजेक्शन नोटिस हो या किसी प्रकार का रिजल्ट हो या फिर अदर्स रिजल्ट हो, तो सभी इसी प्रकार इसमें दर्शाए जाते हैं। यहाँ पर आपको एक सेक्शन दिखाई देगा, देख लें यहाँ पे लेटेस्ट अपडेट का सेक्शन, जिसमें सभी प्रकार की नोटिस दिखाई जाती है। इनके अलावा भी यहाँ पे देख लें व्हाट्स न्यू का एक सेक्शन दिखाई देगा। इन दोनों ही सेक्शन पर आपको सभी प्रकार की नोटिस मिल जाया करेंगी। यहाँ पे देख लें जो आज अभी अभी न्यू नोटिस जारी किया गया, डेट है पंद्रह तीन दो हज़ार बाईस, पंद्रह मार्च को। देख लें सप्लीमेंट्री रिजल्ट नोटिस नंबर तेरह पैंसठ पीजीटी फाइन आर्ट फीमेल के लिए इनडायरेक्टेड ऑफ एजुकेशन, जिनका पोस्ट कोड चौरासी बटे बीस था, इनका भी रिजल्ट जारी कर दिया गया है। देख लें जो नाइन वैकेंसी थी, इसमें टोटल एडवर्टाइजमेंट में नाइन वैकेंसी थी, जिसमें यूआर की छः वैकेंसियाँ आई थी और ओबीसी के लिए तीन वैकेंसियाँ आई थी। इनका जो एग्जाम हुआ था, यहाँ पे देख लें जो इनकी कटाप गई हुई है कैंडिडेटों की कुछ इस प्रकार से, तो केवल ओबीसी के कैंडिडेट ही यहाँ पे देख लें क्वालिफाई किए गए हैं। जो यहाँ पे देख लें जो इनकी आउट ऑफ थ्री हंड्रेड में एक सौ पचास दशमलव दो पाँच इनकी कटाप गई है, तो इनका भी सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी कर दिया गया है। जो भी इनमें इन पोस्ट कोड से कैंडिडेट, एक ही कैंडिडेट था देख लें जिनमें सिलेक्शन किया गया, ओबीसी कैटेगरी का ही है। बाकी यहाँ पे देख लें जिनका वेटिंग लिस्ट में भी रखा गया है कुछ कैंडिडेटों को, यहाँ पे देख लें, और यहाँ एक सौ पचास दशमलव दो पाँच इनकी कटाप गई हुई है और इनका जो वेटिंग लिस्ट है तो एक ही कैंडिडेट के लिए दी गई है और यह वेटिंग लिस्ट जो दर्शाई गई है वो केवल मान्य रहेगी। यहाँ पे देख लें सत्रह एक दो हज़ार तेईस तक ही वैलिड रहेगा। जो भी वेटिंग लिस्ट में गया है कैंडिडेट वो केवल सत्रह जनवरी दो हज़ार तेईस तक वेट कर सकता है। इसके अलावा वेट ना करे। यदि किसी भी स्टूडेंट का किसी का मिस्टेक हो जाता है तो इस स्टूडेंट को चांस मिल जाएगा। इसके अलावा जो नोटिस जारी की गई है DSSSB की तरफ से, इससे पहले देख लें जो करेंडम जारी कर दिया गया था, यदि अभी तक इस नोटिस को नहीं देखे हैं आप लोग, grade second dash post code जिनका इक्यासी बटे सत्रह था, इनका भी रिजल्ट जारी कर दिया गया था। देख लें जो कैंडिडेट सिलेक्शन किए गए थे ये वेटिंग लिस्ट रहे, और यहाँ पे करंट वेटिंग लिस्ट देख लें जो ओबीसी कैटेगरी का है, ये अभी का है जो यहाँ पे देख लें। इससे पहले काफ़ी कैंडिडेटों का जो रिजल्ट आया था यहाँ पे देख लें, असिस्टेंट टीचर नर्सरी के लिए kind attention candidate for the post of assistant teacher nursery, जिनका पोस्ट कोड तैंतालीस बटे इक्कीस है, अपलोडिंग ई डॉजियर यहाँ पे देख लें अप के लिए आया था। तो चौदह से लेकर यानी कल से चालू हो गया है इनका फर्स्ट अपॉर्चुनिटी का रिकॉल नोटिस। यहाँ पे देख लें काफ़ी कैंडिडेट हैं, टोटल सेवेंटी फोर कैंडिडेट हैं। यदि इनमें से जो इन पोस्ट कोड तैंतालीस बटे इक्कीस असिस्टेंट टीचर नर्सरी से हैं, वो सभी जिनका भी यहाँ रोल नंबर दिखाया जा रहा है सेवेंटी फोर कैंडिडेट है टोटल। तो एक एक करके देख लें, यदि अभी तक आपने इस रिजल्ट को नहीं देखा किसी कारणवश तो अब देख लें सेवेंटी फोर कैंडिडेट हैं और इन सभी कैंडिडेटों को फर्स्ट अपॉर्चुनिटी दी गई है और चार पेंडिंग कैंडिडेट भी हैं जिनके लिए देख लें चौदह तीन दो हज़ार बाईस से लेकर तेईस मार्च दो हज़ार बाईस तक इनके लिए ई डॉजियर लिंक एक्टिव की गई है और इन्हीं के बीच में अपने पेंडिंग डॉक्यूमेंट्स को सबमिट कर देना है डेट के अंदर अंदर ही। अंतः लास्ट में इन सभी कैंडिडेटों को जो नहीं जमा कर पाएंगे उनको रिजेक्शन नोटिस भेजा जाएगा या सेकंड अपॉर्चुनिटी भी भेजा जा सकता है। तो दोनों में से कोई ऑप्शन आ सकता है, इसलिए फर्स्ट ऑप्शन भी बेटर है। तो आप लोग फर्स्ट ऑप्शन को ही पूरे तरीके से सबमिट कर लीजिए, रिजेक्शन नोटिस का कोई कारण ना बनने दीजिए जितने की भी, भी फर्स्ट अपॉर्चुनिटी दी गई है। इनमें भी से दोस्तों कोई भी आपकी क्वेरी हो, चाहे डी प्लस बी हो, के बी एस हो, एन बी एस हो या फिर अदर्स टीचर्स रिक्रूटमेंट हो, तो हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं और वीडियो कैसे लगा हमें कमेंट के बॉक्स में बताएं। Thank you.